आज सेंट्रल बैंक आफ इंडिया के 110वें स्थापना दिवस के अवसर पर बुलंदशहर मुख्य शाखा में बैंक का स्थापना दिवस बड़ी धूमधाम से मनाया गया। बैंक स्थापना दिवस के अवसर पर बैंक के सम्मानित ग्राहकों को आमंत्रित किया गया तथा शाखा प्रबंधक श्रीमती रेखा जी ने बैंक के संस्थापक सर सोराब जी पोचखानवाला जी की प्रतिमा पर सहायक शाखा प्रबंधक विक्रम सिंह राघव जी के साथ माल्यार्पण किया तथा दीप प्रज्वलित करके संस्थापक महोदय को याद किया गया। इस अवसर पर विक्रम सिंह राघव ने बताया कि बैंक 21 दिसंबर 1911 को सर सोराब जी पोचखानवाला द्वारा स्थापित की गई, जिसका मुख्यालय मुंबई में है तथा वर्तमान में कुल चार हज़ार छह सौ इक्यावन शाखाएं और 3642 एटीएम संपूर्ण भारत देश में है। शाखा प्रबंधक श्रीमती रेखा रानी ने बताया कि यह प्रथम स्वदेशी बैंक है जिसने सर्वप्रथम क्रेडिट कार्ड तथा होम सेविंग की स्कीम शुरू की। इस अवसर पर सामाजिक संगठन रामकृष्ण शीला देवी वेलफेयर ट्रस्ट के अध्यक्ष डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने उत्कृष्ट बैंकिंग सेवा के लिए सभी स्टाफ सदस्यों को सम्मानित किया तथा प्रशस्ति पत्र प्रदान किए। कार्यक्रम में पूर्व प्रबंधक अजय कुमार वर्मा, सहायक प्रबंधक अजय कुमार जी, वरिष्ठ पत्रकार जावेद खान जी, डॉक्टर आनंद रोहिला, विजय सिंह जी, बृजलाल जी, वीरेंद्र सिंह, राजपाल वर्मा, सरिता तथा अन्य लोग उपस्थित रहे। INBCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।